त्रेता युक पगवान श्री राम और माता जान्दी के विवाह पर आधारित अबद मितला सबेलन दोनों छेत्रों के सांस्क्रितिक संबन्दों को प्रगड़ करने का एक प्रयास है त्रेता युक राम और मालोही अबद विश्य विद्धारे में आजीति होना अधारिता आपकम 14 को खाटन सत्र होगा श्रामपूर उसके बाद 15 तारिक को लगवगच्य टेकनिकल सेशन चलेंगी जिनमें सीता राम विवाह, त्रेता युक, रामायन, राम राच्य, अबद औ मिठलाच यत्रों के सांस्कृतिक और परेक्टन से सम्मधित इश्य कवर किये जाएंगे जिसमें लगवाकर 35 वक्ता देश और विजेश से सम्मलित है जिन्हें आम लोगों ने आम अधृत किया हुआ है उसमें दरामायने स्कूल कुछ कुछ कॉंच कॉंटेस्ट करेगा ज जी ने जो वालमीक रावायन पर देव सरी चलाते हैं उन्होंने बहुत अच्छी एक एनिवेटिड वालमीक रावायन पर सरी तयार की है यह सब एक नए इनोवेटिव प्रियास भी देखने को मिलेगे आई जावासीं को और लिश्य तरूप से यह सम्मेलन अपने सारे आईए देखते हैं अवध मिथला समिट में चर्चा किये जाने वाले विशेयों पर मूल वालमीकी रामायन में किस प्रकार का वरणन है यह विडियो क्लिप्स 21 नोट्स के वालमीकी रामायन श्रंखला में से लिए गए हैं श्री राम और सीता जी का विवाह विश्वा मित्र जी ने राजा जनक से कहा कि श्री राम और लक्षमन उनका वेह प्रसिद्ध शिवधनुष देखना चाहेंगे द्रश्टु कामो धनुष्रेश्थम जनक बोले ठीक है लेकिन उससे पहले मैं आपको इस शिवधनुष के बारे में कुछ बताता हूँ ये परम्मूल्यवान धनुष्ध धनूरतनम भगवान शिवधी का था महराज देवरात के समय से ये हमारे कुल में रहा है मेरी एक लाडली बेटी है सीता कई वर्ष पहले एक दिन मैं यग्य के लिए भूमिशोधन करते समय हल चला रहा था तब मैंने इसे पाया इसी लिए इसका नाम सीता रखा जिसका अर्थ है हल द्वारा खींची गई रेखा जब वो बड़ी हुई तब इसके विवाह से सम्मंधित कई प्रस्ताव आए लेकिन मैंने निश्चय कर लिया था कि इससे विवाह करने का अधिकार उसी को होगा जो सर्वोच पराक्रम और पुर्शार्थ दर्शाए विवाह की इच्छा रखने वाले सभी राजाओं ने पूछा कि इसके लिए कौन सा पराक्रम निश्चित किया गया है तब मैंने उनके सामने शिवजी का ये धनुष रख दिया परंतु वे सब इसे उठाने या हिलाने में भी असमर्थ रहे और फिर मेरे द्वारा तिरसकार हुआ मानकर वे बड़े क्रोधित हुए उनके पराक्रम के विशय में संदेह उत्पन्न हुआ था वीर्य संदेह मागताह उन्होंने मिलकर मिथिला को चारो ओर से घेर लिया घेरा एक वर्ष तक टिका रहा लेकिन अंततह मैंने उन्हें पराजित किया तो ये है कथा इस शिवधनुष की अब मैं इसे श्री राम और लक्षमन को दिखाता हूँ राजा जनक की विद्वत्ता का कई बार उल्लेख होता है लेकिन वे महापराक्रमी भी थे एक जुठ हुए सारे विरोधी राजाओं को उन्होंने परास्त किया शिवधनुष दिखाते समय उनके मन की अवस्था कैसी हुई होगी वे अपनी बेटी के लिए योग्यवर्तो ढून रहे थे लेकिन अभी तक शिवधनुष दिखाने पर हर बार उन्हे निराशा ही हुई थी तब राजाजनक ने अपने मंत्रियों को वो दिव्य धनुष लाने की आग्या दी वो धनुष आठ पहिये वाली लोहे की एक बहुत बड़ी संदूप में लाया गया मंजूशा मश्ट चक्राम श्रीराम ने संदूप को खोला और लीलया सधनुर मध्ये जग्राह उस धनुष को बीच में पकड़ कर साज़ता से उठा लिया आरोपयत सधर मात्मा सलील मिवतत धनुः और खेलसा करते हुए उस पर प्रत्यंचा चढ़ा दी उन्होंने जोही उस प्रत्यंचा को कान तक खीचा क्यों ही वो धनुष बीच से ही तूट गया तूटने की आवाज इतनी भयानक थी मानो कोई वज्रपात हुआ हो या भूकंप आया हो महराज जनक परम हर्शित हुए और बोले महादेव जी के धनुष पर प्रत्यंचा चढ़ाना एक अद्भुत और अचिंत्य घटना आज मैंने अपनी आखों से देखा है विश्वास नहीं होता सीता मेरे लिए प्राणों से भी बढ़कर है प्राणईर बहुमता मैं चाहता हूँ कि उसका विवाह श्री राम के साथ हो लेकिन मैंने तो सुना था सीता जी का स्वयमवर हुआ था कई अन्य राजा इस स्वयमवर में असफल रहे और अन्थ में श्री राम भरी सभा में आगे बढ़े और उन्होंने अपना पराक्रम दर्शाया आपने तो स्वयमवर की बात ही नहीं की वालमीकी जी के वरणन में स्वयमवर नहीं है जब श्री राम ने धनुष चढ़ाया तब सीता से विवाह की इच्छा रखने वाले अन्य राजा वहां उपस्थित नहीं थे और हाँ उन राजाओं में कुछ राक्षस भी रहे थे लेकिन रावन का नाम इस विशय में वालमीकी जी ने नहीं लिया है अब रामायन के कई अन्यसंसकरणों में ये घटना एक स्वयमवर के रूप में बताई गई है और ये तो मानना पड़ेगा कि जब घमंडी रावन को शिवधनश उठाते समय गिरते हुए दिखाया जाता है तब बड़ा मज़ा आता है राजा जनक ने विश्वामित्र जी से आग्या लेकर दश्रत जी के लिए विनययुक निमंद्रन भेजा मार्ग में तीन रात रुकते हुए चौथे दिन उनके दूद अयोध्या नगरी पहुँचे आपको याद होगा दश्रत जी ने कई दिन पहले राक्षसों से निपटने के खत्रे से भरे कार्य के लिए अपने बेटों को भेजा था इसलिए उन दोनों का शुबसमाचार और श्री राम का मिथिला में पराक्रम सुनकर दश्रत बड़े प्रसंद्न हुए दश्रत जी चतुरंगिनी सेना लेकर मिथिला आए उनके साथ उनके मंत्री और पुरोहिद भी थे अनेक बहुमूल्य भीट वस्तुए भी लाई गई थी मिथिला में श्री राम और सीता के विवाह के साथ ही दश्रत जी के अन्यपुत्रों का विवाह निश्चित हुआ लक्षमन का सीता की बहन उर्मिला के साथ और भरत और शत्रुगन का राजा जनक के छोटे भाई कुशत ध्वज की बेटियों मांडवी और शुरुतकीर्ती के साथ देखने वाली बात है कि जब वसिष्ट जी ने श्री राम के कुल का परिचय राजा जनक को दिया तब उन्होंने ठीक कुल के पहले राजा इकश्वाकु से शुरुवात की इकश्वाकु से राजा दश्रत तक 34 पीडियों के बारे में उन्होंने बताया उन्ही में थे राजा सगर 15 नंबर पर भगीरत 19 पर और राजा रगु जिनके नाम से रगु अंश हुआ 21 स्थान पर उसके बाद राजा जनक की बारी आई अपने कुल का परिचय देने की उन्होंने कुल के पहले राजा निमी से शुरुवात कर पूरे 23 राजाओं की सूची दी निमी के पुत्र थे मिथी जिन से नगरी का नाम हुआ मिथिला मिथी के बाद हुए पहले जनक राजा प्रथमो जनको नाम जनका दप्युदावसु पहले राजा जनक के पुत्र थे उदावसु उदावसु के बाद नंदिवर्धन, सुकेतु और फिर देवरात वही देवरात जिनोंने शिवधनुष पाया सोचने वाली बात है एक ओर तेईस राजाओं की सूची और दूसरी तरफ पूरे चौती स्पीडियों का इतिहास चौती स्पीडियां यानि मान लीजिये 800 से भी अधिक वर्ष जो लोग अभी भी आश्वस्त नहीं है कि रामायन वास्तविक है या कालपनिक वे इस बात पर विचार करें चौती स्पीडियों का वर्णन अगर इतिहास नहीं है तो इतिहास कहें किसे विवाह की विधियां सादगी से और सुचारू रूप से संपन्ध हुई दश्रजी, श्री राम और सभी अन्य लोग अयोध्या की ओर चल पड़े अब अयोध्या में समय बीटता गया बालकांड के अन्तिम सर्क के कुछ अन्तिम श्लोकों में वालमीकी जी ने वर्णन किया है किस प्रकार श्री राम और सीता जी के बीच प्रेम और प्रीती का अनुबंध बढ़ता गया गुणाद रूप गुणाद चापि प्रीतिर भूयो भिवर्धते सीता जी सुन्दर तो थी ही और सर्वगुण संपन्न भी थी श्री राम का उनके प्रति प्रेम अधिकाधिक बढ़ता गया और तस्याश्च भरता द्विगुणम हृदये परिवर्तते सीता जी का तो श्री राम के प्रति प्रेम उससे भी दुगना था अंतर गतमपि व्यक्तमाख्याति हृदयम रदा एक दूसरे के मन की बाद वे बिना कहे ही समझ जाते वालमी की जी कहते हैं कि श्री राम और सीता जी तो यूं थे मानो लक्ष्मी के साथ विश्णु भगवान शोभा पा रहे हूँ और इनी शब्दों के साथ वालमी की रामायन का पहला कांड समाप्त होता है बालकांडम समकूर्णम इति ह आस ऐसा ही हुआ था